हलो दोस्तों नमस्कार सब्तंतरता देप्स के हादिक शुब कामना आए जाहिन सलेउट जाहिन तीरंगा जो हमारे देश की मान सम्मान है और आज पूरा भार्थ बर्ष अजादी की पचेत्रवी बर्ष गांट जो है पूर्ण करके दोस्तों अब बात करते हर गरती रंगे की हर गरती रंगा 15 अगस्त में पैराना ही चाहिए या लगना चाहिए या निशिति या सुनिशित की अगया सरगा की और से प्रंटो यहाँ पे कई बार दोस्तों यह हमारे राष्ट्र धवज है इसका सम्मान करने में हम कहीं न कहीं कमी कर जाते है जाने अन जाने हो सकता हमें पता नहीं हो जान बुच के तो गोई नहीं करेगा वैसे सचा हिंदूस्ताने और जाने अन जाने हम इसका जो अपमान कर देखते हैं उसके बारे में हम आज थोड़ा आपको बताए कि तिरंगे का अपमान बिल्कुल भी बरदास्त नहीं है, और समीधान में तिरंगे के अपमान करने वालों के लिए सक्त सक्त सजा का प्रापधन है, तो आए हम कुछ points पे बात करते हैं, जो की इस तिरंगे के साथ नहीं किया जाता है, इस देश की आनबान और शान के साथ बिल्कुल भी जुका हुआ लगाया, इस परकार से लटका के लगाया हुआ है, जो की जंडे का अपमान है। जंडे को कभी भी जुकाया नहीं जाता है, जंडा केवल राज के शोक पे ही जुकता है, बिना राज के शोक के जंडा कभी भी नहीं जुकता है, दोस्तों ये बात सभी आप गांट वांद ले हैं, कि तिरंगे का सम्भान करें और इसे हमेशा उन्चे स्थान पे रखिए, ब प्योग नहीं कर सकते हैं, जिसका हम अपने शरीर को साफ करने के लिए करते हैं, अपने हाथों को साफ करने के लिए करते हैं, अगर कोई ब्यक्ति तिरंगे का अपमान करते हुई, या हाथ साफ करते हुई, या मूँ साफ करते हुई, या बालों को साफ करते हुई, या त्रगा हाथ में ला राया हूआ था और बंद्यमात्रम का गाना भिगा रहे थी तीरंगे से बस पर तक यूत इश्वक्ती किया है restrictive तो जाने अन जाने उन्होंने क्या किया था जो उन्होंने साड़ी पहने थी तिरंगे की वो गलत है क्योंकि तिरंगे को आपके जो कमर के नीचे का हिसा है उसके नीचे नहीं पहना जाता है ये याद रखे गया हमेशा या तिरंगे का अपमान होता है दोस्तो जान बूझ कर हम इस तिरंगे को नीचे जमीन पे नहीं लगा सकते हैं ना ही पानी में इसको भिगो सकते हैं या इसे खेल सकते हैं अगर कोई जान बुझ कि तिरंगे को नीचे मेटी में रगड़ता है या पानी में इस परकार से खेलता है या मतलब इस तिरंगे का इस परकार का अपमान कर तो उसे, वो कानों में दंड़नी या अफराद गोशित किया गया है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इस तिरंगे झढडे को ना हम अपनी गाड़ी में लपेट सकते हैं, ना खिजी ना में, ना रेल गाड़ी में कहीं भी इसको लपेट नहीं सकते हैं। और यह दंडनी अफराद है तिरंगा रैलिक के बीश में जाने अन जाने कई लोगों ने तिरंगा गाड़ी में इस प्रकार से लगा रहा था जहां पे तिरंगे को नहीं लगाए जाता है अगर गाड़ी में तिरंगा लगाने के हम अधिकार की बात करें तो वो केबल राष्टपती को है उपराष्टपती को है परदान मंतरी को है कैबिनेट मंतरी को है जो संसत के अधक्षे उनको है या संसत बगेरा है और स्प्रीम कोड के जज और हाई कोड के जजिस जो है वो ही अपनी गाड़ी में तिरंगा लगा सकते हैं और तिरंगे जो लगाने कि अगर हम बात करें तो हमेशा गाड़ी की राइट साइड में लगता है दाईए और लगता है दोस्तों एक बात में और बता दूं अगर कोई विदेश का गंदमाने व्यक्ति हमारे देश घूमने आता है तो सरकार के द्वरा उससे बहान-परदान किया जाता है तो देखिए दोस्तों कितना मान सम्मान की बात कितना महत्वपुन यह तिरंगा हमारे लिए हैं और कितना रिस्पेक्ट इसको मिलना चाहिए और दोस्तों तिरंगे को हम पर्दे के रूम में इसको प्रियोग कर सकते हैं यह मैंने पर्दे के रूम में यहां पर प्रियोग नहीं तिरंगे को उल्टा लहराना कानुन अपराध है और गलत है उस दिती में उस ब्रति के लिए सजा का प्रापदान हो सकता है और तिरंगे को कभी भी उल्टा नहीं प्यराए जाता है अमेशा याद रखिएगा तिरंगा कभी भी फटा हुआ नहीं होना चाहिए मेला कुचला पर देश के अलब अब देश का अपमान, आप दोस्तों, सबसे !! बड़ी बात जो मैं कहने जा रहा हूं, वो आपने देखा होगा कि जंडा जो हमेशा जो बक्ता है, जो प्रवचन करता है, जो भाशन देता है, उसकी दाइनी ओर होता, जैसे कि मैंने यहां पे लगा के रखा हुआ है, लेट साइड में कभी भी, बक्ता के लेट साइड में तिरंगा कभी भी नहीं लगाया जाता है तो ये भी एक बहुत ही मत्वपुन जानकारी आपको देता हूं है और सबसे मत्वपुन जानकारे की बात करें तो दोस्तों वो है इसकी स्ट्रिप्स के बारे में ये जो तिरंगा है यह हमेशा तीन अनुपात दो में काटा जाता है और इससे छोटा यह लंबा तीरंगा नहीं बनता है मतलब यह नहीं है कि आप लंबा बना सकते हैं बड़ा बना सकते हैं प्रन्तु जो इसका अनुपात है वो तीन अनुपात दो ही होता है दोस्तों आपने सुना होगा कि एक्चूल में कई लोग जो है बहुत एक एक किलोमेटर लभा तिरंगा लेके चले हुए और कह रहें कि हमने एक किलोमेटर लंबा कि परिमात गुओं sudah considered इसको काडा जाता है जो नियों में लिखा हुआ है हालां कि अब थोड़ा नियोमों का औलंगन खुलें में हो रहा है कि आम लोगों को भी इसके बारे में पाता नहीं है, दोस्तो कि बसनम ईत्यरंगे कामान क्या है। तो उनकी भी इस परकार से मैं ये नहीं कहता है, वो जाने अन जाने और वो गलतियां कर रहे हैं, पर फिर भी उनको जानकारी इसके बारे में होने जरूरी चाहिए. यहां पर थोड़ा सा स्पीच, स्सेस्मंद में सरकार के द्वरा भी निरधारत की जानी चाहिए. जब हर घर तीरंगे की अगर हम बात करते हैं कि हर घर तीरंगा पहराना है तो तीरंग ये को कोईसा पहराना है और किस प्रकार से रखना है वो सारी जानकारी जिस प्रकार से मैंने अभी आपको बताया ये सरकार के द्वारा रखी जाने चाहिए थी प्रफु षरगाद से कोई भी काम नहीं किया प्रणाम सोरूप क्या हो रहा है कि लोग योsi जाने और जाने तिरंगे का आपमान करने हैं जो कि सही नहीं है दोस्तो इसलिए इस विडि़ियो को जादा से ज़ाधा शेर करिये अपने दोस्तों तक पंचाइए अपने रिश्टी तक पंचाइए तक भी उथे पता हो कि देश का जुति रंगा है वो कीतना मान समान रखता है हमारे लिए कितना जरूरी है और इसका मत तो क्या है यह कुई मजाग थोड़े यह रुमाल है कोई जे में डालके चले है कोई ग